Hey guys it's a Preeti and आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ student point and बहुत से स्टूडेंट्स के कंटिन्यू मैसेज आ रहे थे Telegram पे एंड व्हाट्सएप पे कि मैम अभी तक हमारा registration नहीं हुआ है, अब हम क्या करें, ठीक है? और Delhi University की जो कट ऑफ है वो कब तक आ सकती है, ठीक है? सो, सबसे पहले हम Delhi University की ऑफिशियल वेबसाइट को लॉगिन कर लेते हैं।
वेबसाइट को लॉगिन करने के बाद जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ आपको एडमिशन 2020 पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद जब आप नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहा है, under graduate admission portal, post graduate admission portal, M Phil P H D admission portal. आप तीनों में से जिसके लिए भी अपना registration करना चाहते हो आप उस पर क्लिक करोगे। दूसरी बात मैं आपको ये बता दूँ कि पहले 18 तारीख तक की लास्ट डेट थी registration के लिए, बट अब थर्टी फर्स्ट तक कर दिया गया है। तो 31 तारीख से पहले पहले आप अपना registration करवा सकते हैं। क्लियर है आप लोगों को यहाँ तक? ठीक है। उसके बाद जब आप नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करोगे, यहाँ पे देखिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया registration का जो भी प्रोसेस है, जैसे अंडर ग्रेजुएट का registration प्रोसेस है, जब उस पर क्लिक करोगे तो अभी आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे सारा प्रोसेस यहाँ पे दिया हुआ है, कितने स्टूडेंट ने कैसे registration किया है, ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगी। ठीक है। अब उसके बाद यहाँ से आपको क्लिक करना है, अंडर ग्रेजुएट में आपको एडमिशन लेना है, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, एम फिल मतलब मास्टर ऑफ फिलोसफी या फिर पीएचडी के लिए आप एडमिशन लेना चाहते हो तो यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल है। आपका फ़ीस स्ट्रक्चर क्या होगा मेरिट बेस के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, तो यहाँ पे सारी चीज़ें दी गई है, इसके अकॉर्डिंग आप अपना एडमिशन ले सकते हैं। क्लियर है आपको यहाँ तक? उसके बाद अब बात आती है कट ऑफ की, कि कट ऑफ कब तक निकल सकता है स्टूडेंट्स के। तो देखिए जैसे कि आपको मैंने मेरे पिछले वीडियो में बताया था, जब मैंने आपको ECA के बारे में बताया था, ठीक है,
ECA means extra curriculum activity and sports quota, ठीक है। इसमें आपको मैंने बताया था लास्ट टाइम भी कि जो इसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर इसको अप्लाई करना चाहते हैं अपने एडमिशन में, तो आप 31 अगस्त से पहले पहले अप्लाई कर सकते हैं। अब मान लीजिए किसी स्टूडेंट ने ऑलरेडी एडमिशन ले लिया है, ठीक है, और ये नोटिस तो अब पब्लिश की गई है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली की तरफ से, तो वो स्टूडेंट जिन्होंने ऑलरेडी एडमिशन के लिए registration करवा लिया है वो भी अगेन अप्लाई कर सकते हैं। आ, इनमें से जिस एक्टिविटी में भी वो आ, उनको सर्टिफिकेट मिला हुआ है उस एक्टिविटी के बिहाफ पे, हाँ, उसके लिए उन्हें एक्स्ट्रा हंड्रेड रुपी पे करना पड़ेगा, उसके बाद ही उनको एडमिशन मिल पाएगी, ठीक है। आई मीन इन कोटा के बिहाफ पे एडमिशन मिल पाएगी और इसकी फैसिलिटी जो है वो आ, उन स्टूडेंट्स को मिल पाएगा, ठीक है। कर, तो ऑब्वियस सी बात है जब ये एडमिशन ही अभी थर्टी फर्स्ट अगस्त तक चलने वाला है तो जो कट ऑफ है वो थर्टी फर्स्ट अगस्त के बाद ही आएगी, ठीक है, सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, बट स्टिल कोई डाउट हो आपके एडमिशन से रिलेटेड, आप नीचे कमेंट बॉक्स में या Telegram पे मेरे से पूछ सकते हैं। So thanks for watching this and best of luck all.